नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सागर, आप देख रहे हैं इंडियन transport tour चैनल को। आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं AMW यानी एशिया मोटर वर्क्स के बारे में। अपने टाइम की सबसे ज्यादा सक्सेसफुल कंपनी से लेकर इनके डाउनफॉल और जीरो लेवल तक हम सब कुछ जानेंगे। चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कंपनी के बारे में जानते हैं। AMW की शुरुआत साल 2002 में अनिरुद्ध भुवलका सर ने की थी। इस कंपनी का प्लांट भुज गुजरात में था और ये प्लांट पर ईयर पचास हजार से भी ज्यादा गाड़ियां प्रोड्यूस करता था, जो अपने आप में उस टाइम में रिकॉर्ड था। और इनके पास 16 टन से लेकर उनपचास यानी 16 टू 49 टन तक इनके पास बहुत बड़ी रेंज थी ट्रक्स की, जिनमें टिपर्स, बड़े-बड़े लोडिंग ट्रक इनमें शामिल थे। और दोस्तों एक मजेदार बात बताऊं, ये कंपनी ट्रक नहीं बनाती थी। मैं ठीक से सुनिए मैं क्या कह रहा हूं, ये कंपनी अपनी खुद की ट्रक नहीं बनाती थी, इनका बस नाम होता था। पर इस कंपनी की गाड़ियों में जो पार्ट लगा करते थे वो सारे के सारे बाहर से आते थे। मतलब ये सिर्फ अपने प्लांट में असेंबली करते थे, मतलब सारे पार्ट्स को जोड़ते थे। मैं समझाता हूं, इस कंपनी की गाड़ियों में क्यूमिन्स कंपनी का इंजन लगा हुआ था। मतलब जो कंपनी के इंजन टाटा में लगता है वही कंपनी का इंजन इस गाड़ियों में लगता था। इस गाड़ी में ZF का गियरबॉक्स लगता था, जो अपने आप में काफी खास है। AMW की ट्रक्स में वैल्यू कंपनी का क्लच लगता था, ईटॉन कंपनी के एक्सेस लगते थे। और इस कंपनी का सबसे ज्यादा हाईलाइटेड पॉइंट यानी इनका कैबिन। इनके पास जो गाड़ियां थी उनमें आपको एक ही प्रकार का, एक ही डिजाइन का कैबिन मिलता था, जो था FAW China का। FAW China की एक बहुत बड़ी ट्रक कंपनी है और उनका ही कैबिन ये यूज करते थे। मतलब ऐसा समझ लो कि ये सिर्फ पार्ट को एक जगह पे जोड़ते थे और उसी को अपना स्टिकर लगा के बेचते थे। पर दोस्तों इनकी कैबिन में उस समय में एसी और म्यूजिक सिस्टम जैसे प्रीमियम फीचर आते थे, जो आपको भारत में उस समय में किसी भी ट्रक में नहीं मिला करते थे। और शुरुआत इन्होंने की थी, पर उसके बाद टाटा प्राइमा ने भी शुरुआत की थी और उसके बाद बहुत सारी गाड़ियों में अभी आने लगा है। और आजकल भारत के ऑलमोस्ट 80% ट्रक्स में एसी आता है। और साथ ही साथ ये कंपनी नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश इन कंट्रीज में भी अपनी गाड़ियां एक्सपोर्ट करती थी। इस कंपनी का भारत में जो माइनिंग सेक्टर चलता है, जहां पर खदानें चलती है, तो वहां पर 25% गाड़ियां इनकी होती थी। मतलब पूरे भारत में जितने भी माइनिंग चलती है उन सब में 25% गाड़ियां इनकी थी। 25% का बड़ा शेयर था। 25% शेयर किसे कहते हैं पता है आपको? पूरे भारत में मारुति कंपनी का शेयर था 50% पहले कार्स में, मतलब पचास टका गाड़ियां मारुति की बिका करती थी और उनका ऐसा ही था। मतलब पूरे माइनिंग सेक्टर में इनका 25% गाड़ियां इनकी थी। पर एक डिसीजन की वजह से इतना नुकसान झेलना पड़ा कि इस कंपनी को डायरेक्टली शट डाउन करना पड़ गया। और इस कंपनी का डाउनफॉल शुरू हुआ साल 2012 यानी 2012 में।
सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने ओडिशा, कर्नाटका और गोवा इन तीन राज्यों में जो माइनिंग चला करती थी उस पर बैन लगा दिया कुछ कारणों की वजह से, और इससे सीधा फर्क पड़ा इस कंपनी की सेल्स पर। पहले मैंने बताया कि इस कंपनी की 25% सेल जो थी वो माइनिंग्स में चलती थी, मतलब इनकी 25% गाड़ियां माइनिंग पर चला करती थी, और अगर माइनिंग ही रुक जाए तो भैया सेल्स कैसे होगा गाड़ी का। तो यहां पर कंपनी का डाउनफॉल शुरू हो चुका था। और उस समय हुआ क्या था कि स्कैनिया जो एक स्वीडिश ब्रांड है उसने भी इंडिया में एंट्री कर दी थी, और साथ ही साथ वोल्वो आइशर यानी वोल्वो और आइशर इन दो कंपनियों का संगठन हो चुका था। इसी के साथ साथ मैन का संगठन फोर्स के साथ हुआ था और महिंद्रा का नेविस्टार के साथ हुआ था। और उस समय एक और कंपनी आई थी भारत बेंज। डैमलर ने अपने एक नए ब्रांड को भारत में लॉन्च कर दिया था, और उस समय इन कंपनियों का आना मतलब मार्केट में कंपटीशन और बढ़ना। उस समय में भारत में सिर्फ दो कंपनियां एक्टिव थी बड़े ट्रक्स में, टाटा और अशोक लेलैंड, और उन्हीं को टक्कर देने के लिए AMW का जन्म हुआ था। अब वोल्वो, आइशर, महिंद्रा, टाटा इन्होंने अलग-अलग रेंज की ट्रक्स बनाना शुरू कर दिया था, और छोटी से लेकर बड़ी ट्रक तक इनके पास सभी प्रोडक्ट रेंज अवेलेबल थी, और ये सीधा इफेक्ट हुआ AMW के ऊपर। अभी AMW कंपनी में क्या चल रहा था वो समझ लीजिए। AMW के 100% शेयर में से 51% का जो शेयर था वो था रशिया के कमाज कंपनी के पास। कमाज कंपनी जो है रशिया की सबसे बड़ी ट्रक कंपनी है जो ट्रक्स और हेवी व्हीकल्स बनाती है। इनके डिफेंस व्हीकल्स हमारे इंडियन आर्मी भी यूज करती है और जो काफी सक्सेसफुल और सबसे जबरदस्त गाड़ियां होती है। तो इस कंपनी के पास AMW के 51% के शेयर थे। अगर किसी कंपनी में 50-50 यानी 50-50 टके का शेयर होता है तो उसमें डिसीजन जो होता है वो दोनों पार्टियों के सम्मति से होता है, मतलब वहां पर कोई एक आदमी डिसीजन नहीं ले सकता, उनको सारे शेयर होल्डर की तरफ से डिसीजन लेना पड़ता है। पर इस कंपनी में उल्टा था, इसमें एक टका यानी 1% शेयर ज्यादा होने के कारण सारा कंट्रोल जो था कंपनी का वो कामाज की तरफ था। और इनके पास एक टाइम में सिचुएशन ऐसी आ गई थी कि इनके पास वर्किंग कैपिटल भी नहीं था। वर्किंग कैपिटल समझते हो, कंपनी चलाने के लिए जो पैसा लगता है वो इनके पास खत्म हो चुका था। अगर समझ लो कंपनी के पास पैसा ही नहीं रहा तो गाड़ियों के लिए जो रॉ मटेरियल लगता है, जो कच्चा माल लगता है, वही इनके पास नहीं था। और अगर गाड़ियां नहीं बनेगी तो गाड़ियां बिकेगी कैसी, और जो आगे का साइकिल है मतलब कंपनी, डीलर और कस्टमर, इन तीनों का जो साइकिल था वो ब्रेक हो जाएगा और जो पैसा घूमता है, जो मनी रोटेशन होता है वो नहीं हो पाएगा। तो इससे कंपनी को ना पैसा मिलेगा, कंपनी ज्यादा ग्रो नहीं कर पाएगी। और कामाज कंपनी ने भी अपने हाथ ऊपर कर लिए थे कि हमें इस कंपनी में कोई इंटरेस्ट नहीं है, आप घाटा सहो या प्रॉफिट करो, हमें कुछ उससे मतलब नहीं है। और एक समय में एक कंडीशन ऐसे आ गई थी कि इनके डीलर्स के पास गाड़ियां नहीं थी, मतलब इनकी गाड़ियों का सेल्स बहुत ही कम था। मतलब अगर आप आज गाड़ी ऑर्डर देते हो, मतलब ये गाड़ियां सारी मेक टू ऑर्डर थी, मतलब आप जब कंपनी को पैसा पूरा पे करते थे तभी आपको गाड़ियां मिलती थी। और ये सबसे इनका डाउनफॉल साबित हुआ, क्योंकि देखिए अगर कोई गाड़ी को 2 से 3 महीने वेटिंग होती है तो कस्टमर डायरेक्टली दूसरी गाड़ी की तरफ भाग जाता है। और ऐसा ही हुआ, उस समय में ऑप्शन आने शुरू हो गए थे, जैसे कि मैंने पहले बताया कि वॉल्वो, मर्सिडीज वगैरह ये कंपनी आ चुकी थी भारत में, और साथ ही साथ टाटा, अशोक लेलैंड, महिंद्रा, भारत बेंज ये कंपनियां थी। तो सारा का सारा मार्केट इन्होंने खींच लिया अपने तरफ और AMW के पास कुछ नहीं बचा।
एक मजेदार बात बताता हूँ, तो AMW की ट्रक और टाटा की ट्रक अगर आप आमने सामने खड़ी कर दो, अगर आप उसमें से सिर्फ फ्रंट का डैशबोर्ड और कैबिन वगैरह छोड़ दोगे तो ऑलमोस्ट 90% पार्ट्स दोनों के एक जैसी है। मतलब अगर आपके पास आज भी AMW का ट्रक है तो उसमें टाटा के कंपोनेंट बेच जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती, टाटा के स्पेयर पार्ट भी मिलते हैं। इस कंपनी के पास पूरे भारत में 120 डीलरशिप थी। इनके डीलर्स के पास गाड़ियां नहीं बिक रही थी, तो ये कंपनी के डीलर्स सिर्फ गाड़ियों की सर्विसिंग पर जिंदा थे। मतलब जो 40 से 50 हजार गाड़ियां इनकी बिकी थी मार्केट में, उसी की सर्विसिंग पर इनके डीलर जिंदा थे। तो इसी तरह AMW कंपनी का डाउनफॉल शुरू हुआ और आज ये कंपनी भारत में से जा चुकी है। आप AMW के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट में जरूर लिखें, और अगर आपको हमारा ये Video अच्छा लगा होगा तो Video को लाइक कर देना। अगर चैनल पर नए हो गए तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।